Hi friends, Aru legal academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जो भी Law Graduates होते हैं, जैसे ही AIBE का एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं, तो उसके बाद जो C.O.P होता है यानी सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस, जो उसका सर्टिफिकेट होता है वो किस प्रकार से प्राप्त करेंगे और उसमें कितना टाइम लगता है, वो बाई पोस्ट घर पे आता है या नहीं आता, उसकी क्या प्रक्रिया होती है, उसके Benefits क्या होते हैं और उसमें जो वेरिफिकेशन होता है तो उसमें डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगते हैं, इस बारे में बात करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, आप चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो नोटिफिकेशन मिलते हैं, जैसे मैं वीडियो अपलोड करता हूं तो उसके लिए नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, यदि जैसे ही आप एलएलबी यानी एलएलबी या एलएलएम अपना कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद स्टेट बार काउंसिल में आप रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं और उसके बाद एक एग्ज़ाम आपको देना होता है, यानी परमानेंट प्रैक्टिस करने के लिए, लाइफ टाइम प्रैक्टिस करने के लिए, उसके लिए आपको AIBE का एग्ज़ाम क्लियर करना होता है। तो जैसे ही आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं तो आपको सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस जो C.O.P होती है उसको लेने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करवाना होता है, यानी फॉर्म फिलअप करना होता है बार काउंसिल में जाकर, जिस भी स्टेट में आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या प्रक्रिया है इस बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, उसके लिए जैसे ही आप AIBE का एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे, क्लियर करने के बाद आपके जैसे ही रिज़ल्ट आ जाता है, रिज़ल्ट आने के बाद आपको ये करना होता है कि आपको बार काउंसिल में जाना होगा। बार काउंसिल में जाने के बाद आपको जो भी AIBE का आपने एग्ज़ाम दिया था तो जो डॉक्यूमेंट्स देने होंगे, डॉक्यूमेंट्स ले जाकर वहाँ पर वेरिफिकेशन करवाना होता है। कई बार कुछ लोग आपसे बोलते होंगे, कई वीडियो में आपने देखा होगा कि जो C.O.P होगा यानी सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस होगा वो बाई पोस्ट घर पर आ जाएगा, आपको कुछ नहीं करना होगा। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपके घर पर नहीं आएगा, आपको वहां पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करवाना होगा और कुछ प्रक्रिया होती है जिसको प्रोसेस करना होता है। उसके बाद आप बार काउंसिल में छः से सात महीने में वो कंप्लीट हो जाता है, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो ये उसका प्रोसीजर होता है। तो उसके लिए डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगते हैं, डॉक्यूमेंट फ्रेंड्स आपको जो भी ए आई बी की, AIBE का जो आपने एग्ज़ाम दिया है उसका एडमिट कार्ड आपको लेके जाना है। उसके बाद जो आपने AIBE की जो फ़ीस सबमिट की थी, जो भी कैटेगरी में आप हैं उसकी जो फ़ीस होगी तो रिसिप्ट आपके पास होगी, आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है। उसके बाद जो फ़ीस सबमिट की थी उसकी रिसिप्ट लेके जाना है और जो भी AIBE का एग्ज़ाम दिया है उसका जो रिज़ल्ट होगा उसकी कॉपी लेके जाना है। और आपने जो जिस स्टेट में आपने रजिस्ट्रेशन करवाया है, क्योंकि एलएलबी कंप्लीट करने के बाद जिस भी स्टेट में प्रैक्टिस करना चाहते हैं वहाँ के स्टेट में आपको बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, तो उसका जो सर्टिफिकेट है वो लेके जाना है। और वहाँ पे बार काउंसिल द्वारा आपको एक फॉर्म दिया जाएगा, उस फॉर्म को फिलअप करना है आपको और ये सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है। और वहाँ पर दो फोटोग्राफ्स आपके लगेंगे, दो फोटोग्राफ्स लेके जाएँ जो फुल ड्रेस कोड के साथ होंगे। जैसे एडवोकेट की ड्रेस होती है, टाई और ब्लैक कोट, तो उसमें लेकर अपनी दो फोटोग्राफ्स लगाना होगा आपको और वहाँ पर फॉर्म फिलअप करके आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट कर देंगे, फिर आप कुछ समय बाद आपको पता करना होगा इसको कंप्लीट होने में वेरिफिकेशन जैसे होगा, तो इसमें छः से सात महीने में आपका सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस बनकर तैयार हो जाता है। तो उसको आप बार काउंसिल में जाकर आप पता करके उसको ले सकते हैं। तो ये इसकी प्रोसेस होता है। फ्रेंड्स, इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं? बेनिफिट्स ये होते हैं, जैसे ही आप एलएलबी यानी Law Graduates हो जाते हैं, उसके बाद बार काउंसिल में आप रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं, तो वो दो साल तक ही प्रैक्टिस के लिए मान्य होता है। दो साल के बाद आपका लाइसेंस समाप्त हो जाता है। तो उसके लिए आपके पास ऑप्शन ये होता है कि आपको AIBE का एग्ज़ाम होता है, इसको क्लियर करने के बाद आप सर्टिफिकेट जो C.O.P होता है उसके लिए अप्लाई कर देते हैं, तो वो लाइफ टाइम प्रैक्टिस कर सकते हैं आप। आप परमानेंट एडवोकेट यानी लाइफ टाइम के लिए एडवोकेट बन जाते हैं। तो ये उसका प्रोसेस होता है। तो ये इसका जो C.O.P होता है, इसके बेनिफिट्स यही होते हैं कि आप लाइफ टाइम प्रैक्टिस कर सकते हैं इस C.O.P लेने के बाद। और AIBE Exam pass करने के बाद C.O.P इस प्रकार से जो मैंने प्रोसेस बताया है, इसी तरीके से ही आपको अप्लाई करके लेना होगा। कई बार कुछ लोग वीडियो में आपको बताते हैं कि फ्रेंड्स जो C.O.P होगा आपके घर पर आ जाएगा, बाई पोस्ट आ जाएगा, आपके एड्रेस पर आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। वो आपको गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं। आपको बार काउंसिल के ऑफिस में जाना होगा, जिस स्टेट में आपको करवाना है, आपने करवाया है सर्टिफिकेट के लिए, तो वहाँ पर आपको जाना होगा और वहाँ सारे डॉक्यूमेंट आपको लेकर जो मैंने बताए हैं वहाँ पर वेरिफिकेशन करवाना होगा और फॉर्म आपको फिलअप करके देना होगा। और जैसे ही वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट का पूरा हो जाएगा, आपका C.O.P यानी सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस बनकर रेडी हो जाएगा। आप वहाँ बीच में जाकर पता भी कर सकते हैं, जैसे ही वहाँ कंप्लीट हो जाएगा आप वहाँ से C.O.P अपना ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके के प्रोसेस फॉलो करके अपना सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस पा सकते हैं, जिससे आप लाइफ टाइम एडवोकेट आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। आप प्रैक्टिस किसी जो भी कोर्ट है आप कर सकते हैं जिसमें आपने रजिस्ट्रेशन करवाया। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन दी है सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस यानी C.O.P से रिलेटेड आपको ज़रूर पसंद आएगी। कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करके मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much watching for this video. Stay connected and जय हिंद।